जय हिंद दोस्तों, मैं प्रशांत पांडे, shree sundaram academy में आप सभी का स्वागत है। मेरे द्वारा कल मध्य प्रदेश का परिचय बताया गया है, ठीक है ना, इस चीज़ को ध्यान रखना है। दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखना, आज से हम लोग जिलावार सारी चीज़ें करना चालू कर रहे हैं। जिलेवार में मैं सबसे पहले मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल को लूँगा, जो कि एक तरह का संभाग भी है। अब हम लोग आज भोपाल संभाग को समझेंगे और भोपाल संभाग के अंतर्गत जितने जिले आते हैं, हो सके इसके लिए 2 लेक्चर लग जाएं आपको, क्योंकि भोपाल संभाग के अंतर्गत जितने जिले आते हैं उनको कंप्लीट अपन करेंगे दो लेक्चर के अंदर, दो लेक्चर में। देखें, अब ये देखें थोड़ा सा भोपाल संभाग के अंतर्गत कौन कौन से जिले आते हैं, ध्यान रखें। तो भोपाल संभाग के अंतर्गत पहला जिला आता है, इसी को याद रखें, भोपाल ही। दूसरा याद रखें विदिशा। तीसरा याद रखें सीहोर। चौथा क्या याद रखेंगे? राजगढ़। राजगढ़ याद रखना है, राजगढ़ भोपाल संभाग के अंतर्गत आता है, राजगढ़, ठीक है। पांचवा याद रखना है रायसेन, ठीक है। इस चीज को आपको दिमाग में रखना। तो भोपाल संभाग के अंतर्गत 5 जिले आते हैं। कितने जिले? 5 जिले आते हैं, ध्यान रखिएगा, जिसका मुख्यालय भोपाल ही है। भोपाल संभाग के अंतर्गत जो संभागीय मुख्यालय है वो भोपाल है। तो याद रखना भोपाल, विदिशा, सीहोर, राजगढ़, रायसेन, इस पॉइंट को आपको दिमाग में रखना है, ठीक है, ध्यान रखना है, ये पॉइंट आपको दिमाग में रखना। अब हम लोग पर्टिकुलर एक एक संभाग, एक एक जिले को उठाते हैं और उसको आगे बढ़ते हैं लेके। देखें, भोपाल संभाग को हम लोग पढ़ते हैं, भोपाल जिले को पढ़ते हैं, ध्यान रखिएगा। अब देखिए भोपाल जिले का अगर हम मैप में देखें कुछ इस तरह है, भोपाल जिला कुछ इस तरह है, ध्यान रखिएगा। इसकी बाउंड्री किससे किससे लगती है, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। इधर देखना राजगढ़ से लगती है, इधर किससे लगती है? राजगढ़ से। इधर किससे लगती है? गुना से, ठीक है। इस बात को विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। इधर राजगढ़, गुना, ठीक है। यहां पे ये पूरा बेल्ट रायसेन से लगता है, ठीक है। और यहां पे ये वाला बेल्ट सीहोर से लगता है, और यहां पे देखा जाए तो ये विदिशा से लगता है। ठीक है, इस बात को आपको दिमाग में रखना है। तो क्या मैंने बोला कि गुना, रायसेन, सीहोर, विदिशा और राजगढ़, इससे इसकी सीमा लगती है, याद रखिएगा इस पॉइंट को। अब देखिए यहां पे ये क्या है, भोपाल जिला। ठीक है, इस बात को आपको दिमाग में रखना ही है, सारे पॉइंट। अब देखिए हम लोग पर्टिकुलर भोपाल को पढ़ेंगे। अगर इसके हम ऐतिहासिक बैकग्राउंड को देखें, अगर हम इसके ऐतिहासिक बैकग्राउंड को देखें, समझें बात को, देखें ऐतिहासिक बैकग्राउंड को हम लोग समझेंगे पहले। कौन कौन से बैकग्राउंड, ऐतिहासिक देखेंगे, राजनैतिक देखेंगे कि यहां से राजनैतिक क्या चीजें थी, भौगोलिक भी देखेंगे, ठीक है, आर्थिक गतिविधि भी देखेंगे यहां की, और प्रशासनिक गतिविधि भी देखेंगे, क्या क्या प्रशासनिक चीजें हैं यहां पे। और क्या देख सकते हैं अपन, यहां के प्रमुख संग्रहालय भी देखेंगे, और क्या देख सकते हैं, यहां के प्रमुख संस्थान भी देखेंगे। सारे बिंदु देखेंगे, ध्यान रखिएगा, सारी चीजें कवर करना, यहां के प्रमुख संस्थान भी देखेंगे। तो ऐतिहासिक, प्रशासनिक, संग्रहालय और संस्थान, राजनैतिक, भौगोलिक और आर्थिक, ये सारे बिंदु आपको दिमाग में रखना ही है, इस चीज को आपको दिमाग में रखना ही है। ठीक है, अब देखें यहां पे, अब हम अपन यहां पे ऐतिहासिक गतिविधि से चालू करते हैं चीजों को। ऐतिहासिक, समझे बात को। ये देखें कि ये भोपाल शहर की स्थापना किसने की थी। वास्तव में भोपाल शहर की स्थापना राजा भोज ने नहीं की थी। आप कई बुकों में पढ़ते हैं राजा भोज ने की थी, परमार शासक, लेकिन राजा भोज ने एक्चुअली में भोजपुर शहर को बसाया था। क्या मैंने बोला? राजा भोज ने एक्चुअली में भोजपुर शहर को बसाया था। ये जो भोपाल शहर है, भोपाल क्षेत्र है, ये राजा भूपाल के नाम पर पड़ा है। किसके नाम पर पड़ा है? राजा भूपाल। राजा भूपाल, ध्यान रखिएगा। और ये राजा भूपाल कौन है? गोंड शासक हैं। कौन है? गोंड शासक, ध्यान रखिएगा।
जबकि ध्यान रखना है, राजा भोज जो है ना, वो भोजपुर शहर की स्थापना किए थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। लेकिन कई विद्वान ये बोलते हैं कि भोपाल शहर की स्थापना राजा भोज ने की थी, लेकिन वास्तव में भोपाल शहर की स्थापना गोंड शासक भूपाल ने की थी, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। अब देखो आगे चलकर ये इस पे बात करें कि यहां पे अफगान शासक रहता है, आता है अफगान शासक दोस्त मोहम्मद खां। क्या नाम है अफगान शासक का नाम? दोस्त मोहम्मद खां, ध्यान रखिएगा, अफगान शासक दोस्त मोहम्मद खां, दोस्त मोहम्मद खां, इसका नाम याद रखिए। एक्चुअली में क्या था, ये जो दोस्त मोहम्मद खां था ये औरंगजेब का सूबेदार हुआ करता था। क्या? अब औरंगजेब का सूबेदार, लेकिन ये वहां पे भी गफला किया तो और वहां के औरंगजेब ने इसको वहां से भगा दिया था। तो ये क्या किया, यहां पे आके स्वतंत्र रूप से अपनी सत्ता स्थापित करना चाहता था। कहां पे? भोपाल वाले क्षेत्र में। एक्चुअली में क्या था उस टाइम का भोपाल, ध्यान समझिए, ये पर्टिकुलर भोपाल बस नहीं हुआ करता था, इसके अंतर्गत क्या क्या आती थी चीजें, ये ध्यान रखना है। ये संपूर्ण रूप से यहां पे जैसे सीहोर, रायसेन, ठीक है, सीहोर, रायसेन, भोपाल, ये संयुक्त रूप से सब कुछ मिला के ये भोपाल क्षेत्र हुआ करता था, ठीक है ना। ये सब कुछ, क्योंकि भोपाल उस टाइम बहुत बड़ा क्षेत्र, रियासत टाइप रियासत हुआ करती थी, ध्यान रखिएगा इस चीज को, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना। तो अफगान शासक दोस्त मोहम्मद खान ने एक्चुअली में इस्लाम नगर की स्थापना की थी। किस नगर की स्थापना? इस्लाम नगर की स्थापना, इस्लाम नगर की स्थापना, जिसे वर्तमान में जगदीशपुर कर दिया गया। क्या कर दिया गया वर्तमान में? ध्यान रखिएगा, क्या कर दिया गया वर्तमान में? इसका नाम जगदीशपुर, वर्तमान नाम जगदीशपुर कर दिया गया, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज को। तो ये सारी चीजें यहां पे हुआ करती थी। तो ऐतिहासिक में ध्यान रखना कि इसके इस शहर की स्थापना करने में राज भूपाल का गौण शासक रहता है, उन्होंने इस शहर की स्थापना की और बाद में यहाँ पे अफगान शासक दोस्त मोहम्मद खां का कब्जा हो जाता है, ठीक है, इस चीज को याद रखना, ठीक है, ध्यान रखना है। और इसने यहाँ पे इस्लाम नगर की स्थापना की, जो कि वर्तमान में जगदीशपुर के नाम से जाना जाता है, ठीक है, इस चीज को आपको दिमाग में रखना है। अब हम अपन आगे की ओर चलते हैं। अगर यहां की भौगोलिक कुछ चीजें देखें, भौगोलिक चीजें, ये एक्चुअली में भोपाल जो शहर है 5 पहाड़ियों से घिरा हुआ है। कितनी पहाड़ियां? 5 पहाड़ियों से घिरा है, ध्यान रखिएगा। 5 पहाड़ी, इनका नाम याद रखिएगा। कौन कौन सी 5 पहाड़ी है, ध्यान रखें। ईदगाह हिल्स, ईदगाह हिल्स, ठीक है, Idgah hills, Katara hills, Shyamala hills, Arera hills और एक है द्रोणांचल हिल्स, जिसे नवेरी हिल्स भी बोलते हैं, द्रोणांचल हिल्स। ध्यान रखिएगा। तो ये जो भोपाल शहर है 5 पहाड़ियों में बसा हुआ है। कौन कौन से? Idgah hills, Katara hills, Shyamala hills, Arera hills, Dronanchal hills. इस बात को आपको दिमाग में रखना है। और अगर देखा जाए यहां की चीजें तो यहां पे ध्यान रखिएगा, भौगोलिक बिंदु में कुछ पॉइंट ध्यान रखना है। यहीं पर क्या है याद रखिएगा, भोजताल है, भोजताल ध्यान रखिएगा, जिसे बड़ा तालाब के नाम से जाना जाता है। क्या नाम जाना जाता है? बड़ा तालाब, ध्यान रखिएगा। इस बड़ा तालाब का निर्माण राजा भोज ने किया था। किसने किया था? राजा भोज ने किया था, याद रखिएगा। निर्माण किसने किया? राजा भोज, ध्यान रखिएगा। किसने किया? राजा भोज ने किया। ये जो बड़ा तालाब है इसको जल की प्राप्ति कोल्हांस नदी से प्राप्त होता, ध्यान रखिएगा। कौन सी नदी से? जल की प्राप्ति कोल्हांस नदी से, कोल्हांस नदी से, ठीक है। इस चीज को भी आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना है। किस नदी से? कोल्हांस नदी से इसको जल की प्राप्ति होती है, थोड़ा सा दिमाग में रखना है। दूसरी चीज यहां पे याद रखना, ये जो क्षेत्र है इसे रामसर साइड में शामिल कर दिया गया और ये मध्य प्रदेश का पहला रामसर साइड है, यहां पे ध्यान रखिएगा। तो इसे रामसर साइड में भी शामिल किया गया है, आर्द्र भूमि में शामिल किया गया है।
रामसर क्षेत्र का दर्जा, मतलब आर्द्र भूमि का वेटलैंड का दर्जा, वेटलैंड का इसे दर्जा दे दिया गया है, ध्यान रखिएगा। और कब दिया गया था? 2002 में। वैसे देखा जाए डेट सहित देखा जाए तो 19 अगस्त 2002, ध्यान रखिए। और यह क्या है? मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रामसर साइट है। यह क्या है? मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रामसर साइट, सबसे बड़ा रामसर साइट, ठीक है। वर्तमान में तो 5 हैं, अभी यहां पे नहीं बताएंगे क्योंकि पर्टिकुलर जिला जिला में सारी चीजें बताएंगे। ये चीजें आपको दिमाग में रखना। तो क्या क्या मैंने बताया एक बार इसको देख लें आप। मैंने ये बताया भोपाल संभाग के अंतर्गत कौन कौन से जिले आते हैं, इसका मुख्यालय क्या है, भोपाल संभाग का मुख्यालय याद रखिएगा भोपाल है, ठीक है ना। क्या है? भोपाल ही है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा। तो भोपाल, विदिशा, सीहोर, राजगढ़, रायसेन, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। अब अगर देखा जाए कि जैसे कुछ चीजें और यहां पे ऐड ऑन कर लेते हैं अपन ऐतिहासिक वाले में, कि यहां पे देखें थोड़ा सा और ऐड करते हैं यहां पे कुछ चीजें। जैसे देखें यहां पे जो ये भोपाल हुआ करता था, ये एक तरह की रियासत हुआ करती थी, और भोपाल रियासत का विलीनीकरण कब हुआ ये याद रखना। विलीनीकरण यहां पे अंतिम नवाब कौन रहता है? हमीदुल्ला रहता है। और वो क्या करता है? लगातार विरोध करता है कि वो सोच रहा था कि स्वतंत्र, एक तरह का स्वतंत्र रियासत रहे, ठीक है ना, इस चीज को याद रखना। लेकिन भोपाल का विलीनीकरण 1 जून 1949 को हुआ, ठीक है ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल और बीपी मेनन के सहयोग से यह क्या हुआ कि भोपाल रियासत का विलीनीकरण किया गया। कब किया गया भोपाल रियासत का विलीनीकरण? याद रखिएगा, भोपाल रियासत का विलीनीकरण, यह भी पॉइंट याद रखना। भारतीय संघ में कब मिलाया गया? 1 जून 1949 को। कब मिलाया गया? 1 जून 1949 को।
ध्यान रखिएगा। लेकिन इसको मिलाने से पहले लगातार संघर्ष हुए, कई विद्रोह हुए एक तरह के। कैसे? भोपाल का जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ एक तरह का। कहां पे हुआ था? रायसेन वाले जगह में हुआ था। ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। कहां पे हुआ था? भोपाल का जलियांवाला बाग हत्याकांड, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। एक्चुअली में भोपाल का जलियांवाला बाग हत्याकांड ये हुआ था 14 जनवरी 1949 को बोरास गांव में हुआ था। कहां हुआ था? 14 जनवरी 1949 को, ध्यान रखिएगा, 1949 को। कहां हुआ था? बोरास एक जगह है रायसेन में, ध्यान, क्योंकि उस टाइम पूरा ये क्या हुआ करता था, रायसेन को भी मिला के, ठीक है ना, ये रियासत हुआ करती थी, ठीक है, इस चीज को याद रखना। तो 14 जनवरी 1949 को बोरास गांव है, बोरास गांव में क्या हुआ था? ये कहां है? रायसेन में आता है वर्तमान में। क्या हुआ था? भोपाल का जलियांवाला बाग हत्याकांड इसी विलीनीकरण को लेकर ही हुआ था, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को, इसी विलीनीकरण को लेकर ही हुआ था, ठीक है, ठीक है, इस चीज को। बाकी ऐतिहासिक में हम लोग स्थापत्य कला देखेंगे, जैसे गौहर महल किसने बनवाया, शौकत महल, ठीक है ना, ढाई सीढ़ी की मस्जिद, देख ही लेते हैं, यहीं पे देख लेते हैं, इस चीज को भी देख लेते हैं। देखें आगे चलते हैं अपन, यहाँ पे देखते हैं। जैसे देखो ऐतिहासिक में कुछ और चीजें हैं, यहाँ पे सारी चीज मैं यहाँ पे बताने का प्रयास करूंगा आपको, ताकि आपको दिमाग में चीजें याद हो जाए। ऐतिहासिक में और कुछ चीजें देखते हैं। यहां पे क्या हुआ था? बेगमों का शासन हुआ करता था, ठीक है ना, शाहजहां बेगम, सिकंदर जहां बेगम, ठीक है ना, इनका शासन हुआ करता था, याद रखिएगा। जिसमें से अगर देखा जाए, यहां पे देखें, अच्छा ये हो गया था, यहां पे देखें, ये सारी चीज आपने यहां पे देख लिया कि भौगोलिक स्थिति में ये सारी चीज आपने यहां पे देख लिया। अब देखा जाए कुछ चीज और देखते हैं यहां पे, जैसे राजनैतिक चीजें देखें। यहां पे राजनैतिक चीजें में मेन रूप से ध्यान रखना है। यहां से कौन हुआ करता था राजनैतिक स्थिति में अगर देखा जाए तो पहली बात तो याद रखना, मुख्यमंत्री का निवास स्थान देखो कहां पे है।
का निवास स्थान। मुख्यमंत्री का निवास स्थान क्या कहलाता है? श्यामला हिल्स। क्या कहलाता है? श्यामला, याद रखना, श्यामला हिल्स में ये रहते हैं, ध्यान रखिएगा। दूसरी चीज ये ध्यान रखना, दूसरी चीज याद रखना, यहीं पे ध्यान रखना, विधायक कहां रहते हैं? जो विधायक का निवास स्थान है, याद रखिएगा अरेरा हिल्स। यहां पे रहते हैं मोहन यादव, ध्यान रखिएगा श्यामला हिल्स में, मध्य प्रदेश के सीएम हैं, एमपी सीएम मोहन यादव, ठीक है, याद रखिएगा। तीसरी चीज यहां पे देखा जाए अगर, विंध्याचल भवन देखते हैं, क्या वो विंध्याचल कह रहे हैं, ठीक है ना। ये सतपुड़ा भवन देखते हैं, भवन प्लस बल्लभ भवन, प्लस बल्लभ भवन, ये मुख्य रूप से याद रखना बल्लभ, सारे प्रशासनिक ऑफिसर, बड़े बड़े ऑफिसर प्लस मुख्यमंत्री प्लस सचिव, याद रखना मुख्यमंत्री की बैठक यहीं पे होती है, ध्यान रखिएगा मेन, प्लस सचिव और जितने भी प्रशासनिक ऑफिसर हैं, बड़े बड़े प्रशासनिक ऑफिसर, वो यहीं पे आते हैं। इनका यहाँ पे वो है, ऑफिस है, प्रशासनिक ऑफिसर, ठीक है, याद रखिएगा। यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, सीएम और सेक्रेटरी रैंक के ऑफिसर अधिकारी यहीं पे रहते हैं, ध्यान रखिएगा। जो सतपुड़ा भवन है इसमें अन्य विभाग के कर्मचारी आते हैं, इनको छोड़ के अन्य विभाग के भी कर्मचारी इस वाले भी उसमें रहते हैं, अन्य विभाग के कर्मचारी।
ध्यान रखिएगा, ये सारे बिंदु आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा, यहीं से थे कौन? शंकर दयाल शर्मा जी, भोपाल से ही बिलोंग करते थे, ध्यान रखिएगा। शंकर दयाल शर्मा, इनका नाम याद रखिएगा, शंकर दयाल शर्मा जी, ठीक है। जो शंकर दयाल शर्मा जी थे, इनका नाम याद रखा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भारत के राष्ट्रपति क्या क्या बने हैं? राष्ट्रपति, ध्यान रखिएगा, उपराष्ट्रपति और भोपाल राज्य के मुख्यमंत्री, पहले मुख्यमंत्री थे भोपाल राज्य के। क्या मैंने बोला? भोपाल राज्य के। जब पर्टिकुलर मध्य प्रदेश की वो राज्य का गठन नहीं हुआ था उस टाइम भोपाल राज्य हुआ करता था, ध्यान रखिएगा। तो भोपाल राज्य के मुख्यमंत्री सीएम हुआ करते थे। कब से कब तक? 1952 से 56 तक, ध्यान रखिएगा। और ये तीन राज्यों के राज्यपाल भी रह चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तीन राज्यों के राज्यपाल कौन कौन से तीन राज्य हैं, ध्यान रखिए, के गवर्नर भी रह चुके हैं। गवर्नर कौन कौन से राज्य के, ध्यान रखिएगा, कौन कौन से वो राज्य हैं, जैसे याद रखिएगा पंजाब, दूसरा नाम याद रखिए आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, और तीसरा नाम याद रखिएगा महाराष्ट्र, ठीक है ना। तो कैसे याद रखेंगे कि भाई ये तीन राज्य के राज्यपाल पंजाब से चले तो अंधेरे में आए, अंधेरे से सीधे महान आदमी के पास पहुंच गए। कैसे याद रखोगे? पंजाब से चले तो अंधेरे में पहुंच गए, तो अंधेरे से याद रखना आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश से सीधे महान आदमी के हाथों लग गए थे तो महाराष्ट्र याद रखिएगा, ठीक है। इस चीज को याद रखना। अब ध्यान रखना और कुछ याद रखना, अभी आपके असिस्टेंट प्रोफेसर में ही ये क्वेश्चन पूछा था कि शंकर दयाल जो शर्मा थे वो राष्ट्रपति किस क्रम के थे भारत के, तो 9th number के थे, याद रखना। तो कैसे याद रखोगे? 9वीं पास, ऐसे याद रखना, बस याद रखना है। ये तो ऐसे याद करो, 9वीं क्लास में थे तो राष्ट्रपति बन गए थे। किस क्लास में थे? 9वीं क्लास में थे, राष्ट्रपति बन गए। दूसरी चीज, उपराष्ट्रपति किस क्रम के थे ये भी याद रखिएगा, 8th number के। किस नंबर के? 8th number के, ठीक है। इस बात को भी आपको दिमाग में रखना है। तो शंकर दयाल शर्मा के बारे में हर एक पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। शंकर दयाल शर्मा के बारे में हर एक पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन। अब अगर देखा जाए भोपाल से संबंधित कुछ चीजें और देखेंगे अपन, जैसे यहां की देखते हैं भोपाल क्षेत्र की और कुछ चीजें देखते हैं। यहां के देखते हैं संग्रहालय, ठीक है। यहां पे क्या क्या है संग्रहालय देखते हैं। पहले देखते हैं मानव इंदिरा, सीधे लिखे इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय, इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय, ठीक है। दूसरी चीज याद रखिएगा, राज्य जनजाति संग्रहालय, राज्य संग्रहालय। और एक याद रखिएगा दुष्यंत कुमार पांडुलिपि संग्रहालय, पांडुलिपि संग्रहालय। इसके इनके नाम पर पुरस्कार भी दिया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। जो इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय था, इस पे विशेष पॉइंट याद रखिएगा। एक्चुअली में पहले ये भोपाल में नहीं हुआ करता था, पहले ये भोपाल में नहीं हुआ करता था, ये कहां हुआ करता था? नई दिल्ली में हुआ करता था। प्रारंभ में याद रखिएगा नई दिल्ली में इसकी स्थापना हुई थी, स्थापित। याद रखेंगे क्या? सारे बिंदु याद रखना। कब? 1977 में। लेकिन वहां पे जगह की कमी के कारण इसे भोपाल स्थानांतरित किया गया। कब? ध्यान रखिएगा 1979 में भोपाल स्थानांतरित, 1979 में। लेकिन ये मानव संग्रहालय के नाम से जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था उस टाइम? मानव संग्रहालय।
ध्यान रखना इस पॉइंट को। लेकिन बाद में 1985 में इसे इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय किया गया। ध्यान रखिएगा, 1985 में इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय। एक चीज आपको बता दूं, ये जो हैंड रिटन लिख रहे हैं पीडीएफ, ये सारी आपको टेलीग्राम में उपलब्ध करा दी जाएगी। आप एक काम करें, या तो आप इस नंबर पे हमें मैसेज कर दें 74, इस नंबर पे आप मैसेज कर दीजिएगा तो आपको टेलीग्राम से जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखना, 7470529378, ठीक है ना। तो आप सिर्फ काम के उद्देश्य से मैसेज करें, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। और आपको टेलीग्राम में जोड़ दिया जाएगा और ये पीडीएफ को उपलब्ध करा दिया जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है। ये सारी हैंड रिटर्न पीडीएफ आपको उपलब्ध कराया जाएगा ताकि आप एक बार रिकॉल, बाकी आपको नोट्स बनाना है, इस बात को ध्यान रखना, नोट्स अपने हाथों से बनाना है, इस चीज़ को विशेष रूप से आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब देखें यहाँ पे ये सारी चीज़ हो गई। अब देखें यहाँ पे राज्य जनजाति संग्रहालय, ये ध्यान रखना, इसकी अगर यहाँ पे जनजातियों के विकास की अवधारणाओं को दिखाया गया है, ये भी इसमें भी याद रखना, यहाँ पे भी जनजातियों की विकास की अवधारणा को दिखाया गया है, जनजाति के विकास की अवधारणा को दिखाया गया है, अवधारणा को दिखाया गया है। और यहाँ पे जनजातियों से संबंधित कलाओं को संरक्षित किया गया है, कला को संरक्षित किया गया है, याद रखिएगा, ध्यान रखिएगा ये पॉइंट। इसकी स्थापना अगर देखा जाए 2013 में, लेकिन इसमें काम चालू हो गया था 1964 से।
प्रारंभ 1964 में ही कर दिए थे, ध्यान रखिए, आधारशिला रख, लेकिन पूरी तरह से ये बनकर तैयार हुआ 2013 में। कब? 2013 में। इस बात को भी आपको दिमाग में रखना है, ठीक है, इस बात को भी आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। अब देखें यहां पे कुछ चीजें आगे देखते हैं अपन, जैसे यहां के शैक्षणिक संस्थान भी देख लेते हैं। क्या देख लेते हैं? शैक्षणिक संस्थान। राजीव गांधी प्रौद्योगिकी महाविद्यालय है, प्रौद्योगिकी महाविद्यालय। दूसरा नाम याद रखिएगा, अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय, ध्यान रखिएगा, अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय। राष्ट्रीय लॉ कॉलेज, राष्ट्रीय लॉ कॉलेज है यहां पे, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को भी। राष्ट्रीय क्या है? लॉ कॉलेज है, इस चीज को भी आपको दिमाग में रखना है। यहीं पे और भी आप बातें याद रखिए, बरकतुल्ला विश्वविद्यालय है, वही बरकतुल्ला जो स्वतंत्रता सेनानी थे, बाद में अफगानिस्तान के अस्थायी सरकार में चुने गए थे, याद रखिएगा, बरकतुल्ला विश्वविद्यालय। ये भी पॉइंट आपको दिमाग में रखना। तो राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, राष्ट्रीय लॉ कॉलेज, बरकतुल्ला विश्वविद्यालय है, यहाँ पे ये सारी चीजें यहाँ पे फेमस है। ये सारे बिंदु आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। कुछ अन्य बिंदु अपन देखेंगे यहाँ पे, कुछ अन्य बिंदु देखते हैं, जैसे क्या क्या अन्य बिंदु देखते हैं, देखें अन्य बिंदु। रेलवे कोच फैक्ट्री है यहाँ पे, रेलवे कोच, यहां पे कोच बनता, स्लीपर नहीं बनता, स्लीपर बुधनी सीहोर में बनता, ध्यान रखिएगा। रेलवे कोच फैक्ट्री, ठीक है। रेलवे कोच फैक्ट्री निशांतपुरा में है, भोपाल में। दूसरी चीज यहां पे याद रखना, गोविंदपुरा औद्योगिक केंद्र है, इंडस्ट्रियल एरिया है, याद रखना। एरिया, इंडस्ट्रियल एरिया क्या है? गोविंदपुरा। ये भी पॉइंट आपको दिमाग में रखना है। तीसरी चीज याद रखिए, यहां पे भेल है, भेल याद रखना, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, ये एक महारत्न कंपनी है। क्या याद रखना? भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, याद रखिएगा। ये एक तरह के महारत्न कंपनी है। क्या? महारत्न कंपनी है, ध्यान रखिएगा, याद रहेगा क्या? ये महारत्न का, ये देखो मैक्सिमम बुकों में ब्रिटेन के सहयोग से बना है, लेकिन कई जगह सोवियत संघ भी बताता है, तो आप ध्यान रखना इस पॉइंट को। मेन आप याद रखना ब्रिटेन के सहयोग से बना है। कुछ हिस्से इसके सोवियत संघ रूस के सहयोग से भी बना है, ध्यान रखिएगा, के सहयोग से भी, सोवियत संघ रूस के सहयोग से भी बना है। ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको दिमाग में रखना है। ये लेकिन आपको सबसे ज्यादा प्राथमिकता इसे देना है, ब्रिटेन के, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ब्रिटेन के सहयोग से ही मुख्य रूप से ये बना है, ध्यान रखिएगा। कब बना है ये, कब से काम वैसे चालू हो जाता है 1956 से, यहां पे इसकी आधारशिला रख दी जाती है पूरी, लेकिन ये पूरी तरह से काम करना 1964 से चालू करता है, ध्यान रखिएगा, याद रहेगा क्या। और याद रखें यहां पे कुछ महत्वपूर्ण बातें, ध्यान रखिएगा, एक सेकंड ध्यान रखना है, और बातें याद रखिए। यहीं पे हुआ था भोपाल गैस कांड। क्या हुआ था? भोपाल गैस कांड।
2 से 3 दिसंबर, देखो एक्चुअली में क्या था, 2 दिसंबर की रात थी, तो 2 से 3 दिसंबर याद रखिएगा 1984। और ये एक तरह की अमेरिकी कंपनी थी, अमेरिकी कंपनी यूनियन कार्बाइड की थी। यूनियन कार्बाइड किसकी थी? यूनियन कार्बाइड, याद रखिएगा एक पॉइंट, सारे पॉइंट मैं बता रहा हूं आपके। एक सोचिए, जब जिला इतना अंदर जा जाके पढ़ा रहा हूं तो समझ जाइएगा कि फिर जब वो टॉपिक पढ़ाएंगे ना, बहुत डीप पढ़ाऊंगा, बहुत सारी चीज पढ़ाऊंगा। मैं लिख के ले लो, अगर सच बता रहा हूं, दिल से बता रहा हूं, अगर इस तरह कोई पढ़ाएगा ना तो मुझे बता देना किस तरह कोई पढ़ाया है, ये हकीकत है। मैं एक एक चीज डीप में ले जाऊंगा, लेकिन अभी जिला वाइज चल रही चीजें, तो इसलिए हमें सारी चीजों को समेटना पड़ेगा। समझ रहे हैं बातों को, इस चीज को याद रखना, क्योंकि 55 जिले हम कवर कराएंगे, 10 संभाग हैं, 55 जिलों को कवर कराएंगे, इस बात को ध्यान रखना। तो यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री थी जिससे मिथाइल आइसोसाइनाइड का रिसाव हुआ था, ध्यान रखिएगा। कौन सी गैस की पूछा जा सकता है, मिथाइल आइसोसाइनाइड। और ये इतनी जहरीली गैस होती है कि जिस क्षेत्र पे इसका रिसाव हुआ था उसके वजह से क्या हुआ था, दम घुटने लगा था लोगों का, ठीक है ना। अंदर जैसे ही प्रवेश किया तो उसके वजह से दम घुटने लगा था, ये भी याद रखिएगा। और इसमें कई लोग काल के गाल में समा गए, ध्यान रखिएगा, कई लोग काल के गाल में समा गए। और इसी के बाद 1987 में राष्ट्रीय आपदा संस्थान, इसी के बाद 1987 में याद रखिएगा राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की स्थापना की गई। संस्थान की स्थापना। समय हो चुका है, अभी भोपाल जिला कंप्लीट नहीं हुआ है। कल अभी इसकी क्लास भोपाल को आगे बढ़ाएंगे और रायसेन जिले को कंप्लीट करेंगे।
कल अभी भोपाल कंप्लीट होगा, आज नहीं हो पाएगा। अभी भोपाल कंप्लीट करने के लिए लगभग हमें 40 से 45 मिनट और चाहिए, क्योंकि मैंने आपको भोपाल, यकीन मानो भोपाल के चप्पे चप्पे घुमा दिए। क्या नाम है क्लास का? चप्पे चप्पे क्लास। और अभी आपने जिला पढ़ा है, जिस दिन आपने संपूर्ण एमपी मेरे से पढ़ लिया तो उसके बाद आपको दूसरे जगह पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस बात को ध्यान रखिए। चलो आप देख लो क्या क्या मैंने पढ़ा है एक बार वापस से। मैं इस फाइल को सेव कर लूंगा और टेलीग्राम चैनल में आपको जोड़ दूंगा, सभी लोग देखें। ये सारी चीज मैंने दिखाई आपको, सारे बिंदु देख लीजिए एक बार, सारे बिंदु। अब सर की क्लास होगी अभी जस्ट 10 मिनट से सर की क्लास होने वाली है, ध्यान रखिएगा। ये देख लीजिए सारे पॉइंट, ठीक है। तो सभी लोग shree sundaram academy का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। ये नियमित क्लास चलने वाली है और लगातार चलेगी। सिर्फ मेरा मकसद ये है, हमारा और सर का मकसद यही है, आपको सिलेक्शन तक पहुंचाना। और यकीन मानिए 100% हम लोग अपनी पूरी ताकत लगा देंगे आपको विजयी रथ में चढ़ाने में।